ग्राउंडिंग पे फोकस करेंगे क्योंकि हमें रूट चक्र बैलेंस करना है। तो ग्राउंडिंग पे फोकस करने के लिए आप ये कर सकते हैं कि आप नंगे पैर घास पे चलें, अपने गार्डन या लॉन की। और इसको आप क्या कर सकते हैं, अगर आप सुबह जब हल्की हल्की ओस होती है तब आप अगर चल पाए तो वो बहुत बेनिफिशियल है। देखिए इससे क्या क्या बेनिफिट्स हो रहे हैं, इसे समझिए पहले। जब हम नंगे पैर होते हैं, आपने जो लोग एक्यूप्रेशर या एक्यूपंचर जानते हैं आपको ये पता होगा कि हमारे पैर के तलवों में बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो हमारे बॉडी की ऑर्गन्स को रूल करते हैं। जब आप घास पे चलते हैं, वो घास क्या काम करती है? वो एक्यूप्रेशर देने का काम करती है। क्यों? क्योंकि उसके ब्लेड्स आगे से थोड़े स्टिफ होते हैं और उस पे जो ओस है वो उसको ल्यूब्रिकेट कर देती है। तो जब आप उस पे पैर रख के चलते हैं तो आप जाने अनजाने दो काम कर रहे हैं। एक, आप अपनी फिजिकल बॉडी को हील कर रहे हैं एक्यूप्रेशर के माध्यम से। दूसरा, आप खुद को ground कर रहे हैं और अपना रूट चक्र आप बैलेंस कर रहे हैं। ये एक ऐसी रेमेडी है जो आप अपने क्लाइंट्स को दे सकते हैं जिनका आपको लगे कि रूट चक्र बैलेंस नहीं है। आप उन्हें बोलिए कि डेली सुबह उठ के वो नंगे पैर घास पे आधा घंटा चले, पंद्रह मिनट कह सकते हैं, आधा घंटा कह सकते हैं, उन्हें खुद को फर्क महसूस होने लगेगा। And then they will come and ask you कि इस रेमेडी से हमारी लाइफ में ये ये चेंजेस हो गए, because they are not aware of it. जो लोग बैकग्राउंड से आते हैं, जैसे दे आर हाईली क्वालिफाइड या बहुत ज्यादा वो साइंस में बिलीव करते हैं, तो उन्हें हमें इसके बेनिफिट समझाने के लिए एक्यूप्रेशर का सहारा लेना पड़ता है, क्योंकि वो इस चीज को मानेंगे नहीं और करेंगे भी नहीं until and unless you give them a logic behind it. तो जब आप इसका लॉजिक दे देंगे, they will follow it. Then next method for grounding is meditation. Meditation is another method जो हर कोई नहीं कर पाता है। मेरे पास बहुत सारी कंप्लेन्स आती हैं, बहुत सारे लोग खुद ही आकर बोलते हैं कि मैम मेडिटेशन नहीं हो रहा। तो अगर मेडिटेशन नहीं हो पा रहा है उस केस में आप क्या कर सकते हैं, आप कोई भी ऐसा फॉर्म, क्योंकि देखिए हर किसी की पर्सनालिटी अलग है, कोई बैठ के सुकून से आंखें बंद करके अपने अंदर झांक सकता है, तो कोई आंखें बंद करके बैठ ही नहीं सकता, वो इतने चंचल स्वभाव का है।
तो उससे हमें क्या करना है, उससे हमें कार्मिकली मेडिटेट करवाना है। ऐसे लोग मेडिटेशन कैसे कर सकते हैं? वो या तो डांस के माध्यम से कर सकते हैं या योगा के माध्यम से कर सकते हैं, किसी भी प्रकार के आर्ट या क्रिएटिव स्किल के माध्यम से कर सकते हैं। Some of them are very good painters and artist. आप उनको बोलिए कि वो वही बनाएँ। अगर वो उसमें भी डेली आधा घंटा स्पेंड करते तो वो आधा घंटा मेडिटेट कर रहे हैं। Right? So it is, meditation becomes an essential part when we are dealing in our grounding techniques.